आइए शुरू करते हैं अपनी कहानी। वे आगे कहते हैं, अरे आप इसे रद्दी कह रहे हैं? मैं तो आपको जानकार और सुशिक्षित आदमी समझता था। आखिर बात क्या है? जनाब, यह वही प्रसिद्ध अकबरी लोटा है जिसकी तलाश में संसार भर के म्यूज़ियम परेशान हैं। अच्छा? जी हाँ जनाब, सोलहवीं शताब्दी की बात है। बादशाह हुमायूं शेरशाह से हार कर भागा था और सिंध के रेगिस्तान में मारा मारा फिर रहा था। प्यास से उसकी जान निकल रही थी। उसी समय एक ब्राह्मण ने इसी लोटे से पानी पिलाकर उसकी जान बचाई थी और इस बात की जब खबर अकबर को, इस बात की खबर जब अकबर को मिली तो उसने ब्राह्मण का पता लगाकर उससे यह लोटा ले लिया और इसके बदले में दस सोने के लोटे ब्राह्मण को दे दिए। इसी से इसका नाम अकबरी लोटा पड़ा और सन उन्नीस सौ सत्तावन तक इसका शाही घराने में रहने का पता है, पर इसके बाद लापता हो गया। लोटे का सारा विवरण सुनकर सुनते सुनते लोभ का ऐसा प्रभाव पड़ा कि वे जो कुछ भी हो, लोटा तो मैं ही खरीदूँगा, इस पर मेरा हक है। मतलब वो जो अंग्रेज़ था, उस पर इस लोटे का इतना अधिक प्रभाव पड़ा कि वह भी इसे खरीदने के लिए तैयार हो गया। तो उसने कहा, ज़रूर हक है, लोटे के पानी से स्नान आपने किया या मैंने? उसने कहा, आपने। वह आपके पैरों पर गिरा या मेरे? उसने कहा, आपके। इसलिए मेरा हक है, आप पचास रुपये दे रहे थे और मैं सौ देता हूँ। मैं डेढ़ सौ देता हूँ तो मैं दो सौ। इस तरीके से उस लोटे के ऊपर दोनों एक दूसरे की कीमत मतलब जो उस लोटे की जो कीमत को बढ़ाने लगे। यह कहकर बिलवासी जी ने ढाई सौ रुपये लाला झाऊलाल के आगे फेंक दिए। साहब को भी ताव आ गया और उन्होंने कहा, यदि आप ढाई सौ देते हैं तो मैं इस लोटे के पाँच सौ रुपये देता हूँ। बिलवासी जी अफसोस के साथ रुपये उठाते हुए बोले, चलिए कोई बात नहीं, लोटा आपका हुआ, आप ले जाइए, मेरे पास ढाई सौ से अधिक नहीं है। साहब ने झपट कर लोटा उठा लिया और बोले, अब इसे अपने पड़ोसी मेजर डगलस को दिखाऊँगा। उन्हें भी पुरानी चीज़ें संग्रह करने का बहुत ही शौक़ है और पिछले साल वे हिंदुस्तान से जहांगीरी अंडा ले गए थे। पर जहांगीरी अंडा है क्या? आप जानते होंगे, एक कबूतर ने नूरजहाँ से जहांगीर का प्रेम कराया था। तो जहांगीर के पूछने पर कि मेरा एक कबूतर तुमने कैसे उड़ जाने दिया, तो नूरजहाँ ने इस प्रश्न के उत्तर में उसके दूसरे कबूतर को भी उड़ाकर दिखा दिया और बताया कि ऐसे मतलब मैंने ऐसे उड़ा दिया। तो नूरजहाँ के इस भोलेपन पर जहांगीर दिलो जान से न्यौछावर हो गए और उसने इस कबूतर के अंडे को बड़े जत्न से एक हांडी में रख दिया था और बाद में यही अंडा जहांगीरी अंडे के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसी को मेजर डगलस ने दिल्ली में एक सज्जन से तीन सौ रुपये में ख़रीदा।
और मेरा अकबरी लोटा उनके जहांगीरी लोटे से एक पुश्त ही पुराना है। साहब ने झाऊलाल को पाँच सौ रुपये देकर अपनी राह ली, यानी कि अपने घर चले गए और लाला झाऊलाल और पंडित बिलवासी ने एक ज़ोरदार ठहाका लगाया, यानी कि वे खुश हो रहे थे कि उन्होंने अंग्रेजी साहब को मूर्ख बना दिया। तो इस कहानी के माध्यम से बताया गया है कि हमें कठिन परिस्थितियों में चतुराई से काम लेना चाहिए। शब्दार्थ क्वेश्चन आंसर्स बच्चों आपके होमवर्क में दिए जा रहे हैं और हर लेसन की वीडियो के बाद, यानी कि सेकंड वीडियो में आपको दिए जा रहे हैं। चैप्टर पढ़ाने के बाद आपकी एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर्स दिए जा रहे हैं। तो आप अपना होमवर्क कंप्लीट करेंगे, अपनी एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे और यदि किसी चैप्टर के किसी भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम आती है तो हम सॉल्व करेंगे। लेकिन आप छुट्टियों में अपना वर्क ज़रूर कंप्लीट कीजिएगा। सारे क्वेश्चन यानी कि वन टू फाइव के लेसन के क्वेश्चन आंसर्स आपकी कॉपी पर होनी चाहिए और एक्सरसाइज आपकी बुक में होनी चाहिए। जिन बच्चों के पास बुक नहीं है तो वे एक रफ़ कॉपी पर इन आंसर्स को लिख लीजिए और जब आपकी बुक आ जाएगी तो आप उसमें लिख लीजिएगा, बाद में लिख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू फिलअप का झाऊलाल की पत्नी ने एक दिन एकाएक कितने रुपए की मांग की थी? ढाई सौ रुपये की। और झाऊलाल ने अपनी परेशानी किसको बताई थी? अपने मित्र को, बिलवासी मित्र को। ग, नूरजहाँ के इस डैश पर जहांगीर दिलोजान से न्यौछावर हो गया भोलेपन। नेक्स्ट, मेजर डगलस ने जहांगीरी अंडा खरीदा था कितने रुपए में? तीन सौ रुपये में। लास्ट, बादशाह डैश शेरशाह से हारकर भागा था किससे? हुमायूं से। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, लाला झाऊलाल की दशा देखकर पत्नी ने किस किससे रुपए मांगने की बात कही? तो उन्होंने बात कही थी अपने भाई से कि यदि आप नहीं दे सकते तो अपने भाई से कहती हूँ। अंग्रेज ने लोटा कितने रुपए में खरीदा? आप सब जानते हैं, पाँच सौ रुपये में। बादशाह हुमायूं किससे डरकर भागा था? शेरशाह से। घ, हुमायूं शेरशाह से हारकर कब भागा था? सोलहवीं शताब्दी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेजर डगलस ने जहांगीरी अंडा कितने रुपए में खरीदा था? तो तीन सौ रुपये में। क्वेश्चन नंबर फोर, झाऊलाल की पत्नी ने उनसे सौ रुपये मांगे थे, ये बात सही है गलत? सही, गलत है बेटा ये। झाऊलाल की पत्नी को रुपये देने से मना कर दिया था? नहीं, मना नहीं किया था, उन्होंने कहा था कि आपको कुछ दिनों बाद पैसे दे देंगे। मेजर डगलस के पास जहांगीर अंडा था? सही। नेक्स्ट, बादशाह बादशाह हुमायूं शेरशाह को हराकर भागा था? गलत। साहब ने झाऊलाल को पाँच सौ रुपये देकर अपनी राह ली? सही। भाषा बोध में देखिए, विशेषण और विशेष्य को मिलाना है। ढाई सौ रुपये, बेढंगी, सूरत, शाही, घराना, शिक्षित आदमी और तिमंजिला भवन। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, इसमें उपसर्ग को अलग अलग करके लिखना है। असमर्थ में अ उपसर्ग है, प्रबंध में प्र, सुशिक्षित में सु, प्रसिद्ध में प्र और प्रभाव में भी प्र। क्वेश्चन नंबर थ्री, वाक्य प्रयोग प्रतिष्ठा। समाज में अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखना सरल कार्य नहीं है। आप अन्य सेंटेंस भी बना सकते हैं। लोभ, लोभ पाप का कारण है। मुजरिम, राजा ने मुजरिम को सजा दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संग्रह। हमें अच्छी पुस्तकों का संग्रह करना चाहिए, यानी कि इकट्ठी करनी चाहिए। बच्चों आपको मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, आपको वन टू फाइव लेसन के क्वेश्चन आंसर्स आपको होमवर्क में दिए जा रहे हैं। आप होमवर्क में दिए गए सभी क्वेश्चंस को अपनी कॉपी में साफ-साफ लिखेंगे, उन्हें समझेंगे, उन्हें याद करेंगे। सारे एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर्स आपकी प्रत्येक वीडियो के बाद दिए जा रहे हैं, यानी कि आपको दो-दो बार क्वेश्चन आंसर्स दिए जा रहे हैं और आपकी रिटर्न में एक्सरसाइज दी जा रही है। तो जिन बच्चों के पास बुक है वो अपनी बुक में फिल कर लीजिए एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर्स अपनी कॉपी में कर लीजिए। और जिन बच्चों के पास बुक नहीं है तो वो किसी एक कॉपी पर लिख लीजिए इन सभी आंसर्स को जो आपकी एक्सरसाइज है, और जब आपकी बुक आ जाएगी तब आप उसमें फिल कर लीजिएगा। और यदि किसी भी चैप्टर के एक्सरसाइज में और क्वेश्चन आंसर्स में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो जब आपके स्कूल ओपन होंगे तब आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। आपको परेशान होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, लेकिन जो भी आपका आपको होमवर्क दिया जा रहा है उसे आप ज़रूर करेंगे, ऐसा हमें उम्मीद है। तो बच्चों आज बस इतना ही। Thank you and have a nice day.